Hello students, welcome to in my channel smartstudy. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली worksheet no.52 करेंगे, जो कि class 6 to 8 के लिए है। बेटे ये worksheet 3 सितंबर 2020 की है। यहाँ स्टूडेंट आप अपना नेम लिखेंगे और यहाँ पे आप अपने क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet colours in nature. Manufacturing and uses of chemical colour lead to life threatening disease and also they heavily pollute river, ponds etcetera. यहाँ पे क्या कह रहा है, जो केमिकल कलर्स का यूज़ हो रहा है या मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, ये क्या करता है, ये हमारे लिए बहुत हार्मफुल है। इसके अलावा अगर इनको रिवर और पॉन्ड में थ्रो कर दिया जाता है तो उसको भी ये क्या करती है, हैवीली पॉल्यूटेड कर देती हैं। देखिए नेक्स्ट क्या लिखा है, until the modern era natural pigments extract from plants parts and earth mineral were used by human for art work, fabric dyeing, idol painting, wall painting etcetera. These are clearly evident throughout the early cave painting. यहाँ पे कह रहे हैं कि मॉडर्न एरा से पहले, जब हमारा मॉडर्न एरा नहीं आया तो उससे पहले भी हमें जो केव में पेंटिंग्स दिखती हैं तो उन पे भी क्या होते हैं, कलर्स का इन सब का यूज़ किया गया। लेकिन उस समय तो केमिकल कलर्स थे नहीं, तो उस समय किन कलर्स का यूज़ किया गया था, उस समय प्लांट्स के जो पार्ट्स थे या जो अर्थ के मिनरल्स थे इनका यूज़ करके उन्होंने उस टाइम पे जो ह्यूमंस थे, अर्ली ह्यूमंस थे, उन्होंने क्या किया था, आर्ट का वर्क किया होता, फैब्रिक डाइंग की हुई थी, आइडल पेंटिंग की हुई थी, वॉल पेंटिंग, ये सब उन्होंने किया हुआ था। बट उस समय उन्होंने किसका यूज़ किया था, प्लांट पार्ट्स का और अर्थ मिनरल्स का। उन्होंने केमिकल कलर्स का यूज़ नहीं किया हुआ था। इसके एविडेंस हमें जो भी अर्ली केव पेंटिंग्स है, जो केव्स हैं अभी, उनमें हमें अभी भी मिलता है। आगे देखिए क्या दिया गया है, every colour from nature in is unique. Her colour क्या है, यूनिक है। Natural colour specially those for plant and clay are environmentally safe. Anyone can make natural colours at home with simple kitchen ingredient like. वो क्या कह रहे हैं कि जो नेचुरल कलर होते हैं वो क्या है, सेफ है, जो हमें प्लांट से या क्ले से मिलते हैं, ऐसे कलर क्या है, इन्वायरमेंटली सेफ है और ये कलर हमको हमारे किचन इंग्रेडिएंट से आराम से मिल जाते हैं। तो आगे देखिए क्या दिया गया, किन किन किचन इंग्रेडिएंट से हम ये कलर्स ले सकते हैं, देखते हैं ज़रा। फर्स्ट है turmeric for yellow. Yellow colour हमें कहाँ से मिलेगा, टर्मरिक से, ठीक है। बीट रूट से क्या मिलेगा, पिंक कलर या रेड कलर। इसके अलावा जैसे गार्डन सोइल है या कॉफ़ी बीन्स है, उससे हमें ब्राउन कलर मिल जाएगा। तो देखिए जब अगर आप टर्मरिक लेते हैं और उसको किसी कपड़े पर या किसी पेपर पर आप उसको रब करेंगे तो वो अपना येलोइश कलर देगा, समझ रहे हैं। तो ये क्या ऐसे कलर को हम क्या कहते हैं, ये नेचुरल कलर्स हैं, इनको हम केमिकल कलर नहीं कहेंगे। और ये जो नेचुरल कलर होते हैं ये हमारे लिए भी क्या है, सेफ है। यहाँ पे देखो स्ट्रॉबेरी से रेड कलर, ये देखो जिंजर से क्या आता है येलोइश कलर, अनियन से भी येलोइश कलर, देखो यहाँ पे बीट रूट से रेड कलर आ रहा है, यहाँ पे भी देखो रेड कलर आ रहा है। तो ये, ये इन कलर्स को हम क्या कहते हैं, नेचुरल कलर्स कहते हैं। देखो कॉफ़ी बीन से क्या आ रहा है, ब्राउन शेड कलर आ रहा है, लीफ से क्या आएगा, ग्रीन कलर। और यहाँ पे देखो ये क्या रेड कबेज, रेड कबेज से क्या आएगा, रेड शेड सी आएगी। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दिए गए हैं, हम देखते हैं। A variety of other colours can be made by mixing of the primary colours. हम कुछ प्राइमरी कलर्स को मिक्स करके भी क्या बना सकते हैं, और अलग टाइप के कलर्स बना सकते हैं। जैसे प्राइमरी कलर क्या है, रेड, ब्लू, येलो, हम ये सब क्या इनसे बना सकते हैं। देखिए red colour from beetroot, rose petals, strawberries, जब इन, इनसे हमें कौन सा कलर मिलेगा, रेड कलर। ब्लू कलर हमें किससे मिलेगा, फ्रॉम रेड कबेज। ब्लू से हमें क्या मिलेगा, सॉरी रेड कबेज से हमें कौन सा कलर मिलेगा, ब्लू। या इंडिगो, इंडिगो क्या होती है, नील, नील से हमें क्या मिलेगा, इंडिगो से हमें क्या मिलेगा, ब्लू कलर। इसके अलावा येलो कलर तो आप सबको पता होगा किससे मिलता है हमें, टर्मरिक से या सेफ्रॉन से या मैरीगोल्ड फ्लावर। मैरीगोल्ड फ्लावर की जो पेटल्स होती हैं वो कैसी होती हैं बेटा, येलो होती है ना, उससे हमें कौन सा कलर मिलेगा, येलो। या टी लीफ से भी हमें कैसा कलर मिल जाएगा, येलो। तो ये कुछ कलर्स हैं जो हमें प्लांट, प्लांट के पार्ट से मिलते हैं। आगे देखते हैं क्या दिया गया है आपकी worksheet में बेटा। Once you start using natural colour you will fall in love with its natural beauty and never back go back. वो कह रहे हैं जब आप एक बार ही अपना ऐसे ये जो नेचुरल कलर्स यूज़ करने लग जाएंगे तो आपको ये बहुत अच्छे लगेंगे बेटा, आप फिर वापस जो केमिकल्स कलर को यूज़ नहीं करोगे। Now try and go green with every celebration. और अब आपको क्या करना है, गो ग्रीन एवरी सेलिब्रेशन पे यूज़ करना है। तो गो ग्रीन का मीनिंग क्या है, फर्स्ट हम ये समझते हैं बेटा कि जो भी नेचुरल थिंग्स हैं हमें उन्हें यूज़ करना है, हमें केमिकल्स का यूज़ नहीं करना है किसी भी फेस्टिवल में। देखो use natural colours not only the festival of Holi but also in rangoli designing, idol decoration and painting on sheet. मतलब किसी भी अगर हमें पेंटिंग कर रहे हैं, हम कोई डेकोरेशन कर रहे हैं, कोई रंगोली बना रहे हैं, तो हमें इन नेचुरल कलर्स का यूज़ करना है, ना कि हमें केमिकल कलर्स का। तो आज की worksheet कंप्लीट होती है बेटा। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। Choose the correct options. The colour which are not harmful are, हमारे लिए कौन से कलर्स है जो हार्मफुल नहीं है, केमिकल या नेचुरल कलर्स? तो क्या आएगा, नेचुरल कलर्स। केमिकल कलर हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, ठीक है। Red colour is obtain from, red colour कहाँ से मिलता है बेटा, बीट रूट से या टर्मरिक से? वेरी गुड, बीट रूट से। टर्मरिक से हमें क्या मिलता है, येलो कलर। तो हम इस पर क्रॉस कर देते हैं। नेक्स्ट देखो क्या है, go green means. Go green का मीनिंग क्या है बेटा, अभी मैंने बताया ये इंपॉर्टेंट है। गो ग्रीन का मीन क्या है कि हमें क्या करना है, हमेशा क्या करना है, हमको जो नेचुरल कलर्स है या जो नेचुरल थिंग्स है उनका यूज़ करना है।
Use of eco friendly material, हमें क्या करना है, इको फ्रेंडली मटेरियल यूज़ करना है। ऑलवेज वियर ग्रीन क्लॉथ, नहीं बेटा ये नहीं करना हमें। इसका आंसर क्या हो जाएगा, use of eco friendly material. Next देखिए क्या दिया है, using natural colours, make a beautiful drawing on a sheet as shown is given picture. आपको क्या करना है, एक पेपर लेना है, उस पर एक ड्राइंग बनानी है और उस पर जो कलर्स करने हैं वो आपको नेचुरल कलर यूज़ करने हैं। अगर आपको येलो चाहिए तो आप टर्मरिक लेंगे, अगर आपको रेड कलर चाहिए तो आप बीट रूट लेंगे या फिर आप, अ, रोज़ की पेटल्स लेंगे। तो आपको कैसे कलर यूज़ करने हैं, उसमें नेचुरल कलर यूज़ करने हैं। आप एक अच्छी सी पेंटिंग बनाइएगा और उसको क्या करिएगा, आप अच्छे से कलर करिएगा विद नेचुरल कलर्स। ठीक है, नेक्स्ट क्या दिया है, make a clay idol and paint it with the natural colours. और आपको क्या करना है, एक कोई भी मूर्ति बनाइए, मिट्टी की, क्ले की, कुछ भी मूर्ति, कुछ भी, कुछ भी चीज़ बनाइए और उसको नेचुरल कलर्स के साथ में पेंट करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बेटा आज की worksheet खत्म होती है। कंप्लीट कीजिए अपनी worksheet को और अपने टीचर को सेंड कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.